तो रेडियन्ट और ग्लोइंग बनाने के लिए हमें इन दो चीज़ों की जरूरत पड़ेगी तो हेलो फ्रेंट्स मैंनी तुसिंग आपका अपने चैनल में स्वागत करती हूं तो फ्रेंट्स आज हम इसके उपर वीडियो बनाने जा रहे हैं तो इस इन दोनों इंग्रेड स्किन के हमारे स्किन में बहुत ही बेनेफिट है लेमन जो है वो विटमिन सी का उसके में बरपूर है जो कि हमारी स्किन को लाइट करने में हल्प करेगा और हनी हनी आप कोई सा भी ले सकते हो मैंने यहां पे डाबर और जी डाबर का लिए तो यह जो हनी का काम है वो हमारी skin को glow करना radiant करना skin को clear करना तो friends इन दोनों चीजों से ही हम अपने skin का glow वापस ला सकते हैं तो इसको कितने दिन लगाना है आप इसको हफते में तीन बार लगा सकते हो एक दिन छोड़ के जादा भी नहीं अप्लाए करना है इसको तो daily basis वाला इसका कोई नहीं है कि आपने daily use करना है नहीं इसको एक दिन छोड़के आप use कर सकते हो तो यह हमारे skin को बहुत ही glow प्रवाइड करेगा यह हमारे skin को light करेगा यह वाला हमारे skin में pigmentation sunburn sun tan कुछ भी है न वो सारा कुछ remove करेगा तो अब मैं इसका जो यह lemon है यह थोड़ा बड़ा है full size है तो मैं इसको थोड़ा सा cut करूँगी और इसमें हम honey डालेंगे जितना कि हमारे face पे लग जाए कर लिया है इसमें हम डालेंगे honey तो honey आप देख लेना मैंने कितना डाला है तो आप उसे according honey डाल लेजिएगा के उपर ही honey डाला है जितना lemon ही मैंने honey ले लिये तो मैं यह face पे apply करके दिखाऊंगी आपको तो आपने क्या करना है यह honey मैंने अपने चिक्स पे फोरेट पे नोस पे अच्छे से लगा लिया है और लगा के फिर circular motion में मैंने यह मसाज देनी है तो आपने यह मसाज जो है कम से कम पांच मिनट तक देनी है और अगर आपका यह लग रहा है कि ड्राय हो रहा है तो आपने इसको और मतलब इसका lemon का juice निकाल के आपने अपने face पे लगाना है जिससे यह क्या होगा कि आपकी skin glow करेगी क्योंकि honey है honey से vitamin C अग अगर आप लगाओगे face पे तो यह आपकी skin glowing करेगी और जैसे dark sports वागरा होते है ना वह भी remove करेगी तो आपने इसको 10-15 मिनट तक लगे रहने देना है उसके बाद आपने यह wash कर लेना है तो friends मैंने 10-15 मिनट के बाद मैंने यह face अपना clean कर लिया है तो यह आप देखिएगा कितना clear skin लग रहा है तो आप इसे neck hands पे भी apply कर सकते हो तो friends आपको यह video कैसे लगी आप बताईएगा जरूर like share subscribe करना मत भूलिएगा